नमस्ते दोस्तों, ओल्ड इज़ गोल्ड में आपका स्वागत और दीपावली की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। और दीपावली के ऊपर हम आपको, हमारे पास तो जो देने के लिए है वो ही हम देंगे। आज हम लेके आए हैं टी सीरीज़ के अंदर टी फाइव। टी फाइव का मतलब इसमें पाँच कंटेंट्स और ये इतनी बेहतरीन गोली बनती है कि इसको खाने के बाद में सेक्स संबंधी कोई बीमारी नहीं रहेगी। ये हमारा दावा है। अगर जैसे हमने बताया वैसे अगर आपने किया तो। और आपने, हमने गाय के दूध बताएँगे तो गाय के दूध से ही लेना, भैंस के दूध से नहीं, क्योंकि गाय, आप ये मत कहिए कि दूध दूध एक होता नहीं होता है एक। भैंस का दूध पीने वाले को नाइट फॉल होगा, गाय के दूध पीने वाले को नहीं होगा, क्योंकि भैंस के दूध के अंदर गर्मी होती है। भैंस का दूध जो कुश्ती लड़ते हैं, पहलवानी करते हैं अथवा बहुत मेहनती काम करते हैं, वो उसको हजम करते हैं। आज मिलता नहीं है गाय का दूध, इसलिए भैंस का ही खाते हैं और इसीलिए वो पचता नहीं है, शरीर के लगता नहीं है। हाँ ये ज़रूर है भैंस के दूध की चाय स्वाद लगती है। हाँ टी फाइव का मैं पहले देखिए, मैं इसकी चौपाई बोलूँगा, क्योंकि बहुत से जो हैं, पूरा वर्ल्ड है, पूरा हिंदुस्तान है, पूरा संसार है, बहुत से आदमी चौपाई में भी समझते हैं और बहुत से आदमी इस तरह भी समझते हैं। हाँ, मैं चौपाई बोलता हूँ। एक टंक जो केसर करे, दो टंक लौंग ले धरे, तीन टंक जायफल सु ले, चार टंक आई फेन करे, दो रत्ती कस्तूरी करे, मधु से बांधे जो गोली धरे, टंक टंक गोली परमान, साँझ समय ये खाए सुजान, स्तंभन कर काया बल होय, दिन दिन रूप सवाया होय, उपजे अग्नि सुधा अधिकाय, मन सो मिटे न रति की चा। इतना सरल इसलिए है चौपाई, मैं इसका अर्थ समझाता हूँ। एक टंक जो केसर करे, टंक का मतलब दस ग्राम से ले लो आप, दो टंक लौंग ले धरे, बीस ग्राम लौंग, तीन टंक जायफल सु ले, तीस ग्राम जायफल, चार टंक अही फेन करे, चालीस ग्राम अफीम, दो रत्ती कस्तूरी करे, दो रत्ती यानी कि 240 ग्राम ये कस्तूरी, मधु से बांधे जो गोली धरे, फिर शहद से गोलियाँ बना के रखें।
टंक टंक गोली परमान, यानी कि आधा, ये पाँच, ये चार चार ग्राम की गोली बना के रखें तो इसको आधा टंक बोलते हैं। टंक टंक गोली परमान तो इसकी गोलियाँ बना लें और चार, साढ़े चार ग्राम की गोली बन जानी चाहिए। साँझ सवेरे खाए सुजान, सुबह के वक्त और रात के सोते टाइम सुजान का मतलब जो अच्छे व्यक्ति होते हैं वो खाएँ। स्तंभन कर काया बल हो, ये लिखते हैं कि टाइमिंग बढ़ता है। स्तंभन का मतलब टाइमिंग बढ़ता है। स्तंभन बढ़ काया बल हो, शरीर में ताकत आती है। दिन दिन रूप सवाया हो, चेहरे पे दिन दिन रौनक आती है, आदमी खूबसूरत बनता है। उपजे अग्नि सुधा अधिका, यानी कि शरीर में अग्नि प्रज्वलित होती है और खूब भूख लगती है। मन सो मिटे न रति की चाह, दिल के अंदर हमेशा ही ये भावना रहती है कि कोई सुंदर स्त्री मिल जाए। हाँ तो ये तो हुई चौपाई। अब मैं इसको आपको क्लियर कर देता हूँ, सरलीकरण कर देता हूँ। हाँ इसके कंटेंट्स टी फाइव के मैं बोलता हूँ। केसर दस ग्राम, लौंग बीस ग्राम, जायफल तीस ग्राम, अफीम चालीस ग्राम, कस्तूरी दो सौ पचास मिलीग्राम। मैं एक बार और बोल देता हूँ, सिर्फ़ पाँच ही कंटेंट्स हैं। केसर दस ग्राम, लौंग बीस ग्राम, जायफल तीस ग्राम, अफीम चालीस ग्राम और कस्तूरी ढाई सौ मिलीग्राम, यानी कि दो रत्ती। इन सब का पाउडर बना करके और इतना ही शहद लें जो गोली बन जाए, इतना ही शहद मिलावें तो इसके चार चार ग्राम की इतनी इतनी बड़ी गोलियाँ बना लेवें। थोड़ी छोटी बना लें। देखिए, पहले के आदमियों का स्टेमिना ज़्यादा था। तो ये आपके वज़न हुआ, सौ ग्राम करीब वज़न हुआ। तो सौ ग्राम का मतलब ये होता है कि एक ग्राम की एक गोली तो कम से कम आप सत्तर अस्सी गोली बना ले हैं इसकी। और गोली बनने के बाद में इसको आप थोड़ा धूप में सुखा दें और बढ़ लें। आपकी दवा तैयार है। ये एक गोली सुबह है। आठ नौ बजे नाश्ते के पहले अथवा नाश्ते के बाद जो आपका मन करे, गाय के दूध से मुँह में डाल करके और ऊपर एक एक घूंट गाय का दूध, उसमें मिश्री का पाउडर मिला हुआ। मेरे एक एक शब्द को ध्यान से सुन लीजिएगा, जो इसकी अवज्ञा करेगा उसको लाभ नहीं होगा। ये मैं पहले बोल देता हूँ, क्योंकि आप कहेंगे कि हर बार ये बंदा गाय का ही गाय का दूध बताता है, देखो जो होगा वही बताऊँगा।
तो एक गोली सुबह गाय के दूध से और एक गोली रात को सोते वक्त जब आप अपने कमरे में हो तो आराम से गोली खाइए और एक के घूंट गाय का दूध पीजिए। और उसके बाद तमाशा देखिए और ये कोर्स आपको 21 दिन जैसी सामर्थ्य है, कम से कम 21 दिन, इससे कम में कोई मतलब नहीं होगा। इकतीस दिन और जो वृद्ध हैं तीस साल से ऊपर के, वो इसको चाहे वो अस्सी साल के भी हों, इक्यावन दिन करें। इस कोर्स के अंदर थोड़ी कब्जियत रह सकती है तो जिनको कब्ज नहीं है उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, और जिनको कब्ज रहती है उनको थोड़ी कब्जी और हो जाती है तो वो रात को इसबगोल की दो ढाई चम्मच दूध के साथ खा लें, त्रिफला ना खाएँ, इसबगोल खाएँ, क्योंकि इसबगोल आसानी से लिया भी जा सकता है और उसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं, कोई बैड इफ़ेक्ट नहीं। त्रिफला से मुँह कड़वा होता है, हर आदमी ले नहीं पाता। तो कब्ज नहीं रहनी चाहिए किसी भी सूरत में, चाहे शरीर में कोई भी रोग क्यों ना हो, अगर कब्ज रहेगी तो रोग ठीक नहीं होगा। हम सबसे पहले सेक्स वालों से पूछते हैं कि तुम्हें कब्ज तो नहीं है, कि नहीं है तो ठीक है दवा लो। और कोई कहते हैं कब्जी रहती है तो हम कब्जी की दवा उसको बताते हैं। तो दोस्तों ये नुस्खा लीजिए टी फाइव और अपने आप को लाल सुर्ख बनाइए। ये लिखते हैं कि ये क्या क्या गुण करता है, हमने चौपाई में बताया और आपको यूँ भी बता देते हैं। एक तो ये स्तंभन क्रिया के अंदर बहुत जबरदस्त इस दवा का काम है। स्तंभन का मतलब टाइमिंग को खूब बढ़ाना। जिनका टाइमिंग दो मिनट, एक मिनट या चार झटके ही होता है, उनका टाइमिंग बीस पच्चीस मिनट का हो जाएगा। इसको शीघ्र पतन भी कहते हैं, टाइमिंग बढ़ाना। एक तो इसका काम है स्तंभन करना, यानी कि टाइमिंग बढ़ाना। दूसरा है ये आदमी को खूबसूरत बनाता है, क्योंकि खूबसूरत कैसे बनाता है वो भी हम बता दें। इसके अंदर जायफल और केसर दो चीज ऐसी है कि इसको घिस करके अगर चेहरे पे लगाओ तो आपका चेहरा लाल हो जाएगा, इसलिए ये खूबसूरत बनाता है। और तीसरा इसके अंदर है कि आदमी को अच्छी भूख लगती है, अच्छा हजम होता है, अच्छा मूड आता है। तो इसके अंदर लौंग और अफीम और कस्तूरी ये भूख को बढ़ाने वाली और रूपमान बनाने वाली चीज है। दोस्तों केसर मिलती है, लौंग मिलते हैं, जायफल मिलता है, कस्तूरी मिलती है और कोशिश करने से अही फेन यानी कि अफीम भी मिल जाती है। थोड़ी कोशिश करनी है। और एक मैं गुजारिश आपसे करता हूं, कि आसानी से ये नुस्खा आप बना लें, कोई दिक्कत नहीं। कोई आपको असुविधा आवे तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। मेरा टाइमिंग है बताने का, सुबह छः बजे से आठ बजे कंटिन्यू मैं फ़ोन पे रहता हूँ, कोई भी भाई मेरे से बात कर सकता है। और इसके अलावा कमेंट्स बॉक्स में आप कोई चीज़ लिखेंगे, मैं उसका जवाब दूँगा। व्हाट्सएप 600-700 व्हाट्सएप है। अब इन सबको चेक करने के अंदर मेरी तो आँखें ही दुखने लग जाती है, इसलिए कमेंट्स बॉक्स में ही मैं ज़्यादा विश्वास रखता हूँ। फिर भी जहाँ तक होता है व्हाट्सएप का भी जवाब देता हूँ। किसी को निराश करने की मेरी कभी इच्छा नहीं होती। मैं चाहे उसको कोई ना कोई दवा लिखूं, बाकी मैं लिखता हूँ और जो लिखता हूँ भगवान की दया से उसमें कामयाबी मिलती है और रोगी ठीक होता है। और मैं दवा लिखने का कोई से एक पैसा नहीं लेता। ये फ्री सेवाएँ मैं दे रहा हूँ और देता रहूँगा। टी फाइव का प्रयोग कीजिए, अपने आप को स्वस्थ बनाइए और मेरा वीडियो सब्सक्राइब कीजिए। Thanks.